नमस्कार, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका। हम बात करने वाले हैं आज WWW, जो कि पूरी दुनिया के ऊपर छा गया है। बात ध्यान से हमारी सुनिएगा, WWW जिसकी वजह से हम पूरी दुनिया के ऊपर छा गए हैं और हमारे ऊपर भी ये छा चुका है। तो दोस्तों हम लोग किसकी बात करने वाले हैं? WWW means world wide web के बारे में बात करने वाले, जो हर वेबसाइट हर यूआरएल के पीछे लगता है, वो क्या चीज है, किसने बनाया, ये सारी डिटेल्स हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों। तो आप लोग इस वीडियो को आखिर तक देखते रहे। मैं ratnakar upadhyay बात कर रहा हूं, आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं किसकी, WWW की, जो कि आप लोगों को पता है इसके फादर कौन है, टिम बर्नर ली हैं। इसके फादर कौन है, टिम बर्नर ली है। ये क्या करते थे कि सिस्टम को, एक्चुअली में ये WW क्या करता है कि सिस्टम को क्रिएट करता है। ध्यान से हमारी बात समझिएगा, फिर से हमारी बात को समझिएगा, ये सिस्टम को क्रिएट करता है। ध्यान, इसको हम इरेज कर देते हैं ताकि आप लोगों को बात समझ में आ जाए। ये सिस्टम को क्रिएट करता है, क्रिएट करता है, क्रिएट मतलब समझ रहे हैं ना, सिस्टम को बनाता है, फिर उसे क्या करता है, ऑर्गेनाइज करता है, ऑर्गेनाइज करता है। ध्यान से बात समझिए, क्या करता है, ऑर्गेनाइज करता है। फिर उसके बाद क्या करता है, ये लिंक करता है, लिंक करता है। तो फिर उसके बाद हमारा क्रिएट हो जाता है WWW। मींस ध्यान से हमारी बात को समझेंगे तब समझ में आएगा। ये क्या करता है कि पहले क्रिएट करता है, क्रिएट किस लेवल से करता है। हमें कोई भी वेबसाइट अगर बनानी हो तो कैसे वेबसाइट बनाएंगे, इस चीज को हमारी बात ध्यान समझिए आप। हमें अगर वेबसाइट बनानी हो तो कैसे वेबसाइट बनाएंगे, कैसे बनाएंगे भाई? हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले क्रिएट करने के लिए HTML जानना पड़ेगा, HTML जानना पड़ेगा कि नहीं जानना पड़ेगा। और HTML में काम करने के लिए हमें HTTP पता होना चाहिए कि नहीं पता होना चाहिए। HTML हमारा लैंग्वेज है और HTTP हमारा क्या है, Protocol है। ठीक है, हमें किसकी मदद चाहिए, HTTP की मदद चाहिए। HTTP के जगह हम FTP की भी मदद ले सकते हैं, ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं? FTP की भी मदद ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं? FTP की मदद ले सकते हैं ना। तो हमारा Protocol है उसको हम लोग यूज कर सकते हैं बेसिकली। अब ध्यान समझिए, क्रिएट करने के लिए HTML का इस्तेमाल करना पड़ेगा और HTML का इस्तेमाल करने के लिए HTTP का इस्तेमाल करना पड़ेगा। पूरा जब ये क्रिएट होगा तो हमारा क्या बनेगा, एक, एक वेब पेज बनेगा।
वेब पेज बनेगा कि नहीं बनेगा भाई? वेब पेज बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा ना। अब क्या करता है, डेटा का कम्युनिकेशन करता है एचटीटीपी। डेटा का क्या करता है, कम्युनिकेशन करता है। तो अब हमारा क्रिएट हो जाएगा वेब पेज। फिर इसको हम लोग ऑर्गेनाइज करेंगे। ऑर्गेनाइज कैसे करेंगे इस चीज को हम लोग जानते हैं। हम लोग ऑर्गेनाइज करेंगे इसको कि, अ, ये सिस्टम कहाँ लगाना चाहिए, क्या करना चाहिए, किस सिस्टम से, किस ब्राउजर से क्या करना चाहिए, ये सारी चीज क्रिएट करेंगे तो हमारा ऑर्गेनाइज हो जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग लिंक करते हैं। अब इस वेब पेज को हम किसी डोमेन नेम से या फिर WWW इंटरनेट पे हम लोग लिंक कर देते हैं। मीन्स ध्यान समझिए, लिंक एक्टिवेट करते हैं। और जब हम लोग लिंक एक्टिवेट करते हैं ना, तो क्या होता है भाई, हमारा वेब पेज तैयार हो जाता है। हो जाता है कि नहीं हो जाता है? हमारा वेब पेज तैयार हो जाता है। तो फिर उसको हम आसानी से यूज करते हैं। और वो जो वेब पेज होता है किस पे फॉलो करता है, WWW को फॉलो करता है। मीन्स जैसे कि हमारा कोई भी, अगर हम यूआरएल की बात कर लें, किसकी बात कर लें, तो H T T P colon double black slash फिर होगा WWW। क्यों लगाते हैं भाई? गूगल डॉट कॉम लगाते हैं कि नहीं लगाते हैं? ये WWW क्यों लगाते हैं? क्योंकि इसीलिए लगाते हैं कि World Wide Web होता है, इसमें हम लोग आसानी से यूज कर सकते हैं, कुछ भी ओपन कर सकते हैं। कोई भी वेबसाइट क्या होती है, वेबसाइट मींस क्या होता है, व्हाट इज वेबसाइट्स। अगर आप लोगों के माइंड में क्वेश्चन आता हो कि व्हाट इज वेबसाइट, तो आप लोग ये समझ लीजिए कि website is the communication, sorry data of communication that can display, display the information. सीधी सी बात हम लोग एक वर्ड में कह सकते हैं कि वेबसाइट हमारा क्या है, डिस्प्ले द इंफॉर्मेशन। वेबसाइट में हम लोग क्या करते हैं, इंटरनेट से लिंक करते हैं। कोई भी अगर हम लोग, अ, होस्ट अगर खरीद रहे हैं, सपोज दैट डोमेन नेम खरीद रहे हैं, तो हमको इंटरनेट से लिंक करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? सीधी सी बात समझिए, लिंक करना पड़ेगा ना। अगर हम लिंक करेंगे तभी तो वो यूज होगा। उसके बाद अगर इसमें बात कर लें WW की, तो आप लोगों ने सुना होगा अपलोडिंग और डाउनलोडिंग का नाम, क्योंकि भाई आप लोग तो डेली अपलोड नहीं करते हो, लेकिन डाउनलोड तो डेली करते हो। और कुछ लोग टिकटॉक पे वीडियो अपलोड करते होंगे या फिर फेसबुक पे वीडियो अपलोड करते होंगे। तो अपलोडिंग क्या होता है और डाउनलोडिंग क्या होता है, ये हम इसमें देखेंगे। डाउनलोडिंग क्या होता है और अपलोडिंग क्या होता है। अपलोडिंग क्या होता है हम दोनों चीज के बारे में जानते हैं। अब डाउनलोडिंग क्या होता है, सीधी सी बात एकदम समझिए हमारी बात। डाउनलोडिंग क्या होता है, रिट्रीविंग अ वेब पेज। क्या कहेंगे हम लोग, रिट्रीविंग अ वेब पेज। तो हम लोग इसको डाउनलोडिंग कहेंगे। रिट्रीविंग अ वेब पेज मतलब कोई पेज हम लोग जब वेब पेज से डाउनलोड करते हैं, कुछ भी डाउनलोड करते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग डाउनलोडिंग कहते हैं दोस्तों। फिर उसके बाद बात करें, अगर हम अपलोड की बात कर लें तो string a web page, string a web page means क्या हो जाएगा हमारा, हमारा डाउनलोडिंग हो जाएगा। ये हमारा इसी के अंदर आता है, WWW के अंदर आता है डाउनलोडिंग और अपलोडिंग। अब इसी के अंदर आता है हमारा वेबसाइट, तो वेबसाइट हमने आपको बता दिया। अब ये समझिए कि जब हम कुछ भी डाउनलोड करना हो, अपलोड करना हो, कुछ भी करना हो, तो हमें ब्राउजर की आवश्यकता होती है। ब्राउजर क्या होता है भाई, जिससे हम किसी चीज को सर्च कर पाते हैं। सीधी सी बात समझिए, ब्राउजर के अंदर एग्जाम्पल्स क्या क्या होंगे, क्रोम, मोजिला, फायरफॉक्स, ओपेरा, जो भी कुछ हम लोग समझते हो, सारे हमारे ब्राउजर जिससे हम लोग ओपन कर सकते हैं, इंटरनेट एक्सप्लोरर, माइक्रोसॉफ्ट एज, ये सारे हमारे क्या हैं, ब्राउजर हैं। तो इसको हम लोग आसानी से यूज कर सकते हैं। इसके कुछ टाइप्स होते हैं, जैसे कि क्या होते हैं, ब्राउजर होते हैं, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है, हाइपर टेक्स्ट मीडिया होता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, एचटीएमएल होता है, यूआरएल होता है, एचटीटीपी होता है, होम पेज होता है, क्लाइंट एंड सर्वर होता है। तो इन सब की डिटेल्स में एक एक टॉपिक की एक एक वीडियो पड़ेगी, आप लोग देखना ना भूलिएगा। इस टॉपिक के बाद हमारा hyper text markup language, hyper text media, सारे वीडियोस पढ़ेंगे, आप लोग देखना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और हाँ, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेंगे। अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप लोग एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।